नमस्कार, ABSTARNEWS देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ सोहन सिंह। बुलेटिन में नजर डालेंगे देश दुनिया की तमाम अहम खबरों पर। सबसे पहले बात करेंगे गुजरात की, जहां सीएम विजय रूपाणी ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। विजय रूपाणी ने कहा कि गुजरात की विकास यात्रा में योगदान का मौका उन्हें मिला। उन्होंने कहा कि जिम्मेदारी देने के लिए पीएम मोदी के प्रति आभार व्यक्त करता हूं। इस्तीफा देने के बाद उन्होंने पद से इस्तीफा देने की वजह बताते हुए कहा कि गुजरात की विकास यात्रा में मुझे योगदान का मौका मिला। गुजरात की विकास यात्रा नई ऊर्जा के साथ आगे बढ़ती रहनी चाहिए, ये ध्यान में रखते हुए पद छोड़ रहा हूं। उन्होंने कहा कि जिम्मेदारी देने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी के प्रति आभार व्यक्त करता हूं। इस्तीफा देने के बाद विजय रूपाणी ने लिखित बयान पढ़ते हुए कहा कि बीजेपी ने मुझे गुजरात के मुख्यमंत्री जैसी अहम जिम्मेदारी दी, मैंने इस दायित्व को अच्छी तरह से निभाया। कार्यकाल के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मुझे विशेष मार्गदर्शन मिला है। बहराइच में गन्ने के खेत में दो बच्चों के शव मिलने के बाद पूरे इलाके में सनसनी फैल गई। इन बच्चों की हत्या गला काटकर निर्मम तरीके से की गई है। हालांकि अभी बच्चों की पहचान नहीं हो सकी है। पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर जांच शुरू कर दी है। मृतक बच्चों में एक लड़का और एक लड़की शामिल है। बताया जा रहा है कि बसंता के किनारे एक गन्ने के खेत में ये शव मिले। डबल मर्डर की खबर सुनते ही बड़ी संख्या में लोग मौके पर इकट्ठा हो गए। वहीं फकरपुर थाना अध्यक्ष राजेश कुमार ने दोनों शवों को कब्जे में लेकर जांच शुरू कर दी है। मुंबई के साकी नाका इलाके में दुष्कर्म की शिकार हुई पीड़िता की शनिवार को इलाज के दौरान मौत हो गई। बत्तीस साल की रेप पीड़िता का इलाज राजावाड़ी हॉस्पिटल घाटकोपर में चल रहा था। अस्पताल प्रशासन ने भी पीड़िता की मौत की पुष्टि कर दी है। ये वारदात मुंबई के साकीनाका इलाके में हुई थी। यहां खैरानी रोड पर एक बत्तीस साल की महिला के साथ पहले बलात्कार किया गया और रेप के बाद आरोपी ने उसके प्राइवेट पार्ट में रॉड डाल दी थी। महिला को बहुत गंभीर हालत में अस्पताल पहुंचाया गया था। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। महिला की स्थिति काफी गंभीर थी, वो वेंटिलेटर पर थी। शनिवार को मुंबई की मेयर राजावाड़ी अस्पताल घाटकोपर पहुंची थी और उन्होंने पीड़िता का हाल भी जाना था।
अफगानिस्तान में तालिबान के राज के बाद वहां आर्ट्स और कल्चर से जुड़ी गतिविधियों से जुड़े लोगों में सन्नाटा छा चुका है। अफगानिस्तान की लोकप्रिय पॉप स्टार अरियाना सईद उन हजारों लोगों में से थी जो 15 अगस्त को काबुल एयरपोर्ट से निकलकर विदेश जाना चाहती थी। सईद की तरह ही लगभग एक लाख अफगानिस्तानी लोग, जिनमें म्यूजिशियंस, आर्ट्स, आर्टिस्ट, पत्रकार, महिला एथलीट्स भी शामिल हैं। ये वो लोग थे जो अफगानिस्तान छोड़ना चाहते थे। महिला एथलीट्स भी इसमें शामिल हैं। वे अफगानिस्तान छोड़ चुके हैं। सईद फिलहाल तुर्की में हैं। उन्होंने बातचीत में कहा कि मैंने अपने मंगेतर से कहा था कि अगर मुझे तालिबान घेर ले तो मेरे सिर पर गोली मार देना। मैंने सुसाइड बॉम्बिंग देखी है और इसके अलावा कई खतरे देखे हैं, लेकिन मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं जब मैं इस बारे में सोचती हूं कि मेरी क्या हालत होती अगर तालिबान मुझे जिंदा पकड़ लेते। सईद अपने मंगेतर के साथ अफगानिस्तान छोड़ गई थी। उन्होंने कहा कि जब अफगानिस्तान पर तालिबान का राज था तो कोई म्यूजिक नहीं बजता था। तो तालिबान के राज से महिलाओं में किस कद्र खौफ है वो आप इस खबर के जरिए समझ सकते हैं। देश की राजधानी दिल्ली समेत एनसीआर में देर रात से बारिश का सिलसिला जारी है। भारी बारिश के कारण कई इलाकों में सड़कों पर जलभराव होने से गाड़ियों की रफ्तार भी सुस्त पड़ गई। वहीं भारी बारिश के चलते दिल्ली एयरपोर्ट का भी बुरा हाल है। एयरपोर्ट का टर्मिनल तीन तालाब बन गया है। रनवे पर बारिश का पानी भरने की वजह से फ्लाइट्स पर भी असर पड़ा है। दिल्ली में देर रात से घोर गरज के साथ रुक रुक कर बारिश का सिलसिला जारी है। दिल्ली के जखीरा अंडरपास में 10 फीट तक पानी भरने के कारण आवाजाही प्रभावित रही। इस बीच मौसम विभाग ने वीकेंड पर दिल्ली में मध्यम से भारी बारिश का अनुमान जताया है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में बारिश और तेज हवाओं के बीच तापमान में गिरावट आई है। दिल्ली का तापमान सामान्य से तीन से चार डिग्री नीचे पहुंच गया है। इस बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही। देश दुनिया की तमाम अहम खबरों के लिए आप जुड़े रहिए ABSTARNEWS के साथ। नमस्कार।